जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि हर एक ग्रंथ में, हर एक धर्म में, हर एक गुरु ने, हर एक अवतारी पुरुष ने, पीर ने, पैगंबर ने उसी सत्य को अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग भाषा में, अलग-अलग उदाहरणों के साथ बताया गया। लेकिन सत्य वही है, सत्य तो नहीं बदलता, सत्य शाश्वत है, पर इंसान भूल जाता है और उसको बताने के लिए, समझाने के लिए सब ये ज्ञान दिया जाता है कि उसे याद आ जाए। जैसे कोई अगर घर का एड्रेस भूल जाए और वो भटकता रहे तो कोई उसे याद करा दे तो फिर वो अपने घर पहुँच जाता है। तो ये संत हमें याद कराते हैं, हम भी घर का एड्रेस भूल चुके हैं, तो इसलिए हमें याद कराने के लिए वो अवतारी पुरुष आते हैं। जैसे कैदी हैं जेल में, कैदी तो सजा काट रहे हैं, अगर हम इस तरह से समझे तो वो सजा काट रहे हैं, लेकिन जो आईपीएस ऑफिसर होता है, कोई बहुत अच्छे पोस्ट पे होता है, प्रधानमंत्री कह लो, तो वो जब जाता है जेल में तो वो सजा काटने नहीं जाता है, वो बल्कि उसके जाने से कुछ लोगों का भला हो जाता है। कुछ कैदियों का जो रिपोर्ट देखकर कि उन्हें जो सजा मिली है उनकी सजा कम कर दी जाती है, या उनका अच्छा व्यवहार देख के उन्हें जेल से रिहा कर दिया जाता है, ऑर्डर दे दिया जाता है उनकी रिहाई का। इसी तरह जो संत अवतारी पुरुष आते हैं तो हम तो जेल में हैं, हम तो अपने कर्मों की वजह से हैं, लेकिन वो आकर जब धरती पर विचरण करते हैं तो वो ऐसी कई आत्माओं को छुड़ा कर ले जाते हैं, वहाँ से मुक्त करा कर ले जाते हैं। लेकिन मुक्त कब होती हैं? या तो पूरी सजा भुगते या अपने व्यवहार को बदलें। व्यवहार को बदलने से सजा बहुत जल्दी कम हो जाती है। जो हम कहते हैं ना कि कर्मा भोग रहे हैं और कर्म कटते हैं, तो वो यही बात है कि जब हम अपने व्यवहार को बदलते हैं तो हमारे व्यवहार को देखकर वो जो ऑफिसर होते हैं वो फिर हमारी रिपोर्ट ऊपर भेजते हैं कि ये जो व्यक्ति है इसने अपने आप को बदला है, तो फिर सजा जो है वो कम कर दी जाती है। तो उसी इन्हीं चीजों को एक समझो कि एक जगह इकट्ठा करके एक आज का जो सब्जेक्ट है उसका मैंने नाम दिया है DIVINE PHARMACY, कि ये सब चीजें हैं उसमें। फार्मेसी में सब तरह की दवाइयां होती हैं, लेकिन जैसी बीमारी होती है हर एक को एक ही दवा तो दी नहीं जाती है, जैसी बीमारी होती है उसको वैसी दवा दी जाती है।
अब ये दवा कब दी जाती है, कैसे मिलती है, हम कैसे इस दवा को ले सकते हैं, तो उसी पे हम आज इस बात पे विचार करेंगे। पहले तो ये जानना है कि हम क्या हैं। क्या सिर्फ हम शरीर हैं? क्या हम सिर्फ मन हैं? क्या आत्मा है? कौन है हम? तो अगर हम संतों की परिभाषा देखें तो हम तीनों का जोड़ हैं। अब जब हम तीनों का जोड़ हैं तो एक का इलाज करने से तो पूरे तो सही हो नहीं सकते, फिर तीनों का इलाज चाहिए। और जब हम तीनों का जोड़ हैं तो जो इलाज का तरीका है वो ऐसा होना चाहिए जो तीनों के ऊपर असर करे। एक के ऊपर अगर असर करेगा तो वो इलाज सही नहीं है। तो अगर इस बात को ही आधार बना लिया जाए कि हम सात शरीर हैं, एक शरीर भी नहीं है, और इन सातों शरीरों का, जैसे आप पिछले कुछ एपिसोड्स में हम इसी बारे में बात चल रही है कि किस तरह से हम स्वस्थ रह सकते हैं। तो अगर हम सिर्फ खुद को शरीर मान लेते हैं तो पत्री सर ये कहते थे कि शरीर तो हाथी की पूंछ है, हाथी इतना बड़ा है, पूंछ बहुत छोटी सी है। तो अगर पूंछ का इलाज करते रहेंगे तो हाथी तो ठीक नहीं होगा, लेकिन अगर हाथी का इलाज हो गया तो पूंछ अपने आप ठीक हो जाएगी, वो तो हाथी की ही है। तो हम जो भी करते हैं शरीर के साथ करते हैं, लेकिन ये शरीर तो छाया है आत्मा की। अगर ये शरीर को ही हम देखते रहेंगे तो वो हाथी की पूंछ को देखने जैसा है। हम फिजिकल बॉडी हैं, अन्न में कोश है, प्राण में कोश, वाइटल बॉडी जिसकी बात हम बहुत सारे हफ्तों से कर रहे हैं कि वाइटल बॉडी की एनर्जी को बढ़ा के कैसे खुद को ठीक कर सकते हैं। मनोमय कोश, not and me and not me, कि कैसे हम हर एक को अपनाएँ, अपनाते हुए सबको साथ लेकर आगे चलें। फिर तब हम वो कारण शरीर जो हमारा है, कॉजल बॉडी है, विज्ञान में कोश जो है, फिर उसके अंदर जो भी हमारे संस्कार, जो भी हमारे इम्प्रिंट्स पड़े हुए हैं, जो भी हमारे बीज हैं कर्मों के, वो धीरे धीरे वो खत्म होने शुरू हो जाते हैं। तब हमें आत्मज्ञान की प्राप्ति होती है। आत्मज्ञान मतलब नॉलेज ऑफ सेल्फ, उस बात का जवाब मिल जाता है मैं कौन हूँ। जब ये इस बात का जवाब हमें मिलने लग जाता है मैं कौन हूँ, मतलब मैं शरीर नहीं हूँ, मैं मन नहीं हूँ, मैं एक शुद्ध चेतना हूँ, आत्मा हूँ, तो हमारे जीवन बदल जाता है। फिर हम जैसे हैं वैसे नहीं रह सकते। अगर वैसे ही हैं तो मतलब अभी हम वहाँ तक नहीं पहुँचे, उस लेवल तक नहीं पहुँचे। और उससे आगे जब हम बढ़ते हैं, उस आत्मज्ञान को जो हमें मिल रहा है अपने भीतर से, जब उसे जीवन में उतारते हैं, उतारते उतारते हम फिर ब्रह्म ज्ञान की अवस्था को प्राप्त करते हैं। आत्मज्ञानी को भी कर्म सिद्धांत लागू होता है। जो हम ये कहते हैं ना, अरे वो तो इतना ध्यान कर रहे है, इतना ध्यान प्रचार कर रहे है, उसे क्यों तकलीफ हो रही है? तो आप ये समझ लो कि अभी वो आत्मज्ञान की अवस्था में है, ब्रह्म ज्ञान की अवस्था में नहीं पहुँचा अभी।
आत्मज्ञान की अवस्था में हमें खुद का पता चलता है, हम खुद के बारे में जानते हैं, अपने पिछले जन्मों के बारे में जानते हैं, हम क्या कर रहे हैं, सब चीजें पता चलती हैं और कैसे धरती पर जीना है ये पता चलता है। और ब्रह्म ज्ञान की अवस्था जब होती है तब हम सृष्टि के कण कण से एक हो जाते हैं। फिर यहाँ पे आके कोई भेद नहीं रह जाता कि मैं अलग हूँ वो अलग है, ये सब अद्वैत में चले जाते हैं। आत्मज्ञान तक भी द्वैत रहता है, लेकिन उससे ऊपर जब जाते हैं तो अद्वैत में चले जाते हैं। तो ये जो सात शरीर हैं ये अलग-अलग काम नहीं करते हैं। जैसे मेरे हाथ की पाँच उंगलियाँ हैं तो एक-एक उंगली अलग-अलग काम करे ऐसा नहीं होता, पाँचों मिलके काम करती हैं। जैसे मैं पाँचों को हिला सकती हूँ, पाँचों में से जैसे चाहे वैसे मुद्रा बना सकती हूँ, वैसे कर सकती हूँ। जैसी जब जब जरूरत होती है वैसे वैसे ये हाथ से हम काम लेते हैं। इसी तरह से जैसे जब जब जरूरत होती है, जिस शरीर की जरूरत होती है, जैसी हमारी मनोस्थिति होती है, जैसे हमारे भाव होते हैं, वैसे वैसे हम अलग-अलग लेवल पे काम करते हैं। वही हम होते हैं कभी बहुत नीचे गिर जाते हैं, गलती कर लेते हैं, वही हम होते हैं कभी बहुत बड़ी-बड़ी ज्ञान की बातें करते हैं। तो वो हमारी स्थितियाँ बदलती रहती हैं। ऐसा नहीं कि एक ही स्थिति में हम हमेशा रहते हैं। जब तक हम ब्रह्म ज्ञान की अवस्था को नहीं पा लेते तो हमारी स्थितियाँ बदलती रहती हैं। मन कभी बहुत खुश है, कभी उदास हो गया, कभी कुछ थोड़ा, ये सब चलता रहता है हमारे जीवन में और उससे हम सीखते रहते हैं। अब अगर हम ये जाने कि ये तो हमें पता चल गया कि हम शरीर, मन और आत्मा का जोड़ हैं, और हम हमारे पहले तो बात अगर शरीर की करें तो शरीर सात हैं। अब सात शरीर हैं तो बीमारियाँ भी अलग-अलग तरह की लगती हैं। तो अगर बहुत ही मोटा-मोटा सिंपल तो तरीके से इस चीज को समझा जाए कि दो तरह के रोग होते हैं। एक वो रोग जो ठीक हो सकते हैं, क्यूरेबल डिजीज जिनको कहते हैं, जैसे खाना गलत खा लिया, कुछ ऊपर नीचे खा लिया, कुछ जो खाना नहीं था जिससे परहेज करना चाहिए था वो खाना खा लिया, तो ये अगर खाने को ठीक करेंगे तो शरीर ठीक हो जाएगा। कुछ जो चीजें हैं वो हमारे मन से संबंधित हैं कि जो हमारे सोच विचार है, ज्यादा चीजें उससे संबंधित होती हैं। फिर वो हमारी आदतें बन जाती हैं, हमारे पैटर्न बन जाते हैं, जिनको तोड़ना बहुत मुश्किल होता है, उन पे बहुत मेहनत करनी पड़ती है, काम करना पड़ता है। अगर आप सिंपल भाषा में समझें तो पहले तो शरीर की चीजें ही बदलने में बहुत मेहनत करनी पड़ती है। अब हम कहते हैं कि नॉनवेज नहीं खाना चाहिए, लेकिन आप देखो जो खाते हैं वो बदल पाते हैं अपनी आदत को? बहुत मेहनत करनी पड़ती है तब जाके आदतें छूटती हैं। तो फिर मन की, मन तो दिखाई भी नहीं देता है, तो मन की चीजों को बदलने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है। तो लेकिन फिर भी इस लेवल तक हम बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। फिर आती है इनक्योरेबल डिजीजेस, जो कुछ भी कर लो वो ठीक नहीं होती हैं, वो लगी रहती हैं साथ में, वो हमारे कार्मिक पैटर्न होते हैं।
और हमारे सोल के लेसन होते हैं। जैसे कई बार बहुत लोग फोन करते हैं, इतने टाइम से ध्यान कर रहे हैं लेकिन सिचुएशन नहीं बदल रही है। सिचुएशन नहीं बदल रही है मतलब उस सिचुएशन से हम नहीं सीख रहे हैं, बार बार वो सिचुएशन आ रही है, हम उससे लेसन नहीं ले रहे हैं, तो वो चीजें रिपीट होती रहती हैं। अभी आपको एक बार लगेगा बीमारी ठीक हो गई है, फिर आपने कुछ नहीं संभाला अपने आप को, अपने आप को नहीं बदला, फिर वो आ जाती है दोबारा। तो ये इनक्यूरेबल जो होती हैं ये हमारे बहुत बड़े लेसन्स होते हैं, लेकिन ध्यान करने से इसमें भी फर्क पड़ता है, इसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है। आज अगर मैं अपनी बात करूं तो जो भी कोई नाड़ी पैथी को जानते हैं, जिनको मैं कितनी बार दिखाया है, कभी-कभी जब जरूरत होती नहीं भी दिखाती हूँ, जैसे पहले ट्रैवल करती थी, क्लासेस लेने जाती थी, जैसे बात करते हुए जैसे मैंने अभी हाथ हिलाया, तो वो जो जानकार होते थे वो दूर से ही देख के वो मुझे बाद में सेशन के बताते थे कि मैडम हम आपसे कुछ पर्सनल बात पूछना चाहते हैं। तो मुझे बड़ी हैरानी होती थी। तो वो मुझे बताते थे कि आपका ये लाइफस्टाइल है, इस समय आपको बेड पर होना चाहिए, जो हम आपकी हाथों की रेखाओं को पढ़कर जान पा रहे हैं, और आप ये जो चल फिर रहे हो, ये जो आप घूम रहे हो, ये सिर्फ जो सेवा कर रहे हो उसकी वजह से ये आपको ब्लेसिंग्स हैं, उसकी वजह से आप चल रहे हो। अगर आपकी जगह कोई और हो और जो ये काम ना कर रहा हो स्पिरिचुअल वर्क, तो वो बेड पे होता, चल नहीं सकता था इस समय। तो मतलब वो कार्मिक पैटर्न भी हमारे अगर होते हैं, हमें कुछ भोग भोगने हैं, उसमें भी हमारी बहुत हेल्प हो जाती है। लेकिन सर कहते थे कि 80% तो आपको हो सकता है छूट मिल जाए, जैसे मान लो कि अगर 18 साल की कैद है तो हो सकता है 12 साल में छुट्टी मिल जाए, तो बाकी आपको 20% भोग भोगने ही पड़ते हैं ताकि आपकी आत्मा वो लेसन अच्छे से सीख ले। और फिर जो लेसन एक बार आत्मा सीख लेती है ना, फिर वो गलती दोबारा करती नहीं है, पीछे नहीं जाती है। मैं यहाँ पर एक आपको इंसिडेंस बताना चाहती हूँ कि कैसे समझ में आती हैं ये बातें। तो एक बार ऐसा हुआ कि एक मास्टर थे अपने, यही ध्यान में आने के बाद ही, तो उनको था कि प्रेग्नेंट हुए तो उनको था कि वाटर बर्थिंग करनी है, घर पे ही वाटर बर्थिंग करनी है। आजकल अगर आप देखो नेट पे तो ये सब चीजें बहुत चलती हैं, मतलब लोग बैक टू नेचर जा रहे हैं कि नेचुरल नॉर्मल लाइफस्टाइल में हम जाएं, ये ये सब चीजें ना हो। और बहुत बड़े बड़े ऐसे हॉस्पिटल भी बन गए हैं जहां पर ये चीजें सिखाई जाती हैं, प्रमोट की जाती हैं। तो वो ये सब हुआ, लेकिन वो बार बार उनको ये था कि जैसे हम कहते हैं ना हमें मैसेज आ रहा है, मैसेज आ रहा है, लेकिन कई बार क्या होता है कि हम अपने उस मैसेज के साथ इतना अटैच हो जाते हैं कि हम जो रियलिटी दिखाई दे रही होती है उसे भी समझना नहीं चाहते। हमें लगता है हमें ध्यान में मैसेज आ गया बस ऐसा ही होगा, लेकिन वो वास्तविकता को भी हम समझना नहीं चाहते, उसको इतना मतलब पकड़ लेते हैं उस चीज को। तो उन्होंने कहा कि घर पे ही होना है और वाटर बर्थिंग होनी है। तो जब मेरी बात हुई, मेरा आना जाना बहुत था, तो जब मेरी बात हुई तो मैंने कहा कि सवाल ही पैदा नहीं होता है, मुझे अगर आपने फोन भी किया तो मैं नहीं आऊंगी इस काम के लिए, मेरे को और किसी काम के लिए बुलाओ मैं आऊंगी, लेकिन ये आप सोचो ना कि घर पे ही वाटर बर्थिंग कर सकते हैं हम, मैंने कहा मैं बिल्कुल इस काम में नहीं आऊंगी, बाद में मत कहना मुझे। और मैं अड़ी रही उस बात पे, और मैं बार बार कहती रही कि मुझे जितने मर्जी फोन कर लेना, मैं नहीं आऊंगी, ये ये घर पे होने वाला काम नहीं है, चाहे मैं इस दौर से गुजरी नहीं हूँ, लेकिन कितनी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, क्या हो सकता है, और कल को पत्री सर कहेंगे कि आपकी बुद्धि नहीं थी, दिमाग नहीं था आपको, ये ये करने वाली चीजें जो आप कर रहे हो। ठीक है स्पिरिचुअलिटी है, कोई मास्टर आ रहा है, सब बातें ठीक हैं, लेकिन धरती के वास्तविकता को भी हमें स्वीकार करके जीना है, ऐसा नहीं कि हवा में ही चलते रहेंगे। और फिर धीरे धीरे ये सब चीजें हुई, फिर वो वाटर बर्थिंग तो नहीं हो पाया और हॉस्पिटल जाना पड़ा, नॉर्मल डिलीवरी हुई। तो वो उनके मन में ये बात इतनी पक्की पकड़ कर बैठ गई कि उस सोल ने, जो आत्मा, जो वो बच्चा आया जिसको हम पहले ही समझ लेते कि बहुत बड़ा मास्टर है, इतना कस के पकड़ लिया कि उसका व्यवहार देख के भी हमें बड़ी हैरानी होती थी कि वो जिन लोगों ने उस समय ये सजेस्ट किया कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, तो उनको देखते ही वो रोने लग जाती थी, इतनी छोटी बच्ची रोने लग जाती थी जोर जोर से देखते ही, तो बड़ी हैरानी होती थी। खैर वो सर से बात की तो वो चीजें ठीक हो गई। तो बाद में मैं बड़ी इस बात पे, मतलब उस मा-, मास्टर ने मुझे कहा कि तूने बहुत अच्छा किया जो तूने इतनी जिद की कि ये नहीं करेंगे। तो मुझे भी बड़ी हैरानी थी कि मैं सामने वाला इतना बड़ा मास्टर, फिर मेरे में इतनी हिम्मत कहाँ से आई। तो एक दिन मैं सो रही थी तो मुझे पता चला कि मैंने पास्ट लाइफ में ऐसा किया था कि मैं एक मिडवाइफ मतलब नर्स थी, डॉक्टर के नीचे काम कर रही थी, और जैसे ही, अ, कोई डिलीवरी केस आया तो डॉक्टर ने कहा कि ये ध्यान रखना और कुछ भी इमरजेंसी हो तो मुझे बुला लेना। तो मैंने क्या किया कि, अ, जैसे ही वो डिलीवरी समय मतलब होने लग गया, बच्चा, डॉक्टर चला गया और मैंने हेल्प किया उसको। मैंने डॉक्टर को बुला, उस समय नहीं बुलाया घबराहट में कि कुछ गड़बड़ हो जाएगी, तो मैंने उसको हेल्प किया, मिडवाइफ होने के नाते हेल्प किया। तो मेरी हेल्प करने की वजह से, क्योंकि मुझे समझ नहीं थी, वो बच्चे की टांग में नुकस आ गया, तो उसका चलना फिरना हमेशा के लिए लाइफ में वो अपाहिज हो गया। और ये चीज इतनी मेरी सोल ने सीख ली कि कभी भी ऐसा काम नहीं करना जिस बारे में समझ नहीं है। एक सेकंड दो सेकंड की देरी हो जाती, डॉक्टर को बुला लिया जाता तो ये कर्मा नहीं बनता। और उस कर्मा की वजह से मेरे इस बार लेग्स में प्रॉब्लम हुई कि मुझे वो जो उसको दर्द दिया उस आत्मा को, उसकी वजह से मुझे ये दर्द इस लाइफ में झेलना पड़ा। तो वो क्योंकि मेरी सोल लेसन सीख चुकी थी कि ये काम तो बिल्कुल नहीं करूंगी।
तो मैं उस बात पे अड़ गई कि ये काम बिल्कुल नहीं करूँगी। तो वो जो हमारे लेसन सीख लेती है ना सोल, फिर वो दोबारा वो गलती नहीं करती है। वो सिचुएशन आती है टेस्ट करने के लिए। अब वो कब के जन्म की बात थी मुझे नहीं पता, इस जन्म में क्या हुआ, सेम सिचुएशन आई, लेकिन मैंने एक ही ना पकड़ी कि नहीं ये नहीं हो सकता, ये नहीं करेंगे, क्योंकि वो लेसन मैं सीख चुकी थी, तो वो टेस्ट पास हो गया। तो इनक्योरेबल डिजीजेस होती हैं जो कर्मा की, वो हमें भोगनी ही पड़ती हैं, लेकिन उनकी इंटेंसिटी कम हो जाती है। फिर आते हैं हमारा मन। मन हमारा कितने प्रकार का है, ये बहुत सारे हमने सेशन अटेंड किए, लेकिन यहाँ बिल्कुल मोटी-मोटी बात कर रही हूँ जो संतों की भाषा की बात है कि हमारे दो माइंड हैं, एक है हायर माइंड, एक है लोअर माइंड। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हो, हायर माइंड हमेशा यूनिवर्स से इंस्ट्रक्शंस लेता है, मास्टर से पूछ कर कोई भी फैसला करता है। लोअर माइंड नीचे संसारिक लॉजिक के हिसाब से, संसारी लोगों के हिसाब से, संसारी शिक्षा के हिसाब से चलता है, तो फिर ये गड़बड़ हो जाता है। और हमेशा जब आप संसारिक लोगों से, संसारिक बुद्धि के हिसाब से फैसले करते हो तो आप देखते हो कि वो गलत हो जाते हैं, क्योंकि हम पूरा व्यू ही नहीं देख पा रहे हैं। अब आप मुझे देख रहे हो, मेरे रूम को देख रहे हो, लेकिन आपको पूरा व्यू नहीं दिख रहा है। मैं आपको देख रही हूँ तो मुझे तीन चार ही चेहरे दिख रहे हैं, मुझे सारे लोग नहीं दिख रहे हैं, तो हम पूरा व्यू कभी देख ही नहीं पाते। इसीलिए महावीर ने अनेकानेक सिद्धांत दिया कि कभी भी आप किसी भी चीज का पूरा व्यू देख ही नहीं सकते। अगर मैं हाथ ऐसे कर रही हूँ तो आप मेरे पीछे का हाथ नहीं देख सकते। छोटी सी चीज है कि हम अपने शरीर को भी एक ही बार में पूरा नहीं देख सकते। अगर मैं शीशे के सामने भी खड़ी जाऊँ तो मैं बैक का पूरा कोई भी चीज नहीं देख सकती हूँ, फ्रंट सिर्फ देख सकती हूँ। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि इन्फिनिटी है, मतलब अनंतता है बहुत ब्रह्मांड में। अगर हम अपने शरीर को ही पूरा एक बार में नहीं दे सकते तो और चीज को क्या देख सकते हैं। तो लोअर माइंड और हायर माइंड जो है, तो पूरी हमारी साधना जो है कि हमारा लोअर माइंड जो है वो फ्लाइट मोड में चला जाए, शांत हो जाए, वो इंटरफियर करना बंद करे, शून्य स्थिति में रहे, जिसे अगर आज की भाषा में कहे तो फ्लाइट मोड में चला जाए, और हायर माइंड हमारा जो है वो एक्टिव हो। ध्यान इसीलिए इतनी मेहनत करते हैं, ज्ञान लेते हैं, ध्यान करते हैं, घंटों घंटों ध्यान करते हैं कि योगी को ये समझ आ गई कि गर्भ में, गर्भ अवस्था जो थी उस समय मेरा जो माइंड था वो फ्लाइट मोड में था, एक्टिव नहीं था, और आनंद की स्थिति बनी थी, लेकिन वो बेहोशी की हालत थी। वो रस उसने पिया है हर आत्मा ने, लेकिन जैसे जैसे इस साधना के मार्ग पर चलते हैं तो वो उसी स्थिति को पुनः पाना चाहता है कि फिर दोबारा माइंड जो है वो डॉर्मेंट हो जाए, कॉन्शियस माइंड जो लोअर माइंड है और हायर माइंड एक्टिवेट हो जाए, और वो ब्लिस की स्थिति हमेशा बनी रहे। तो ये हमारे जो दो माइंड हैं, जैसे जैसे लोअर माइंड, अब हम ध्यान करते हैं तो लोअर माइंड जो है वो आ, क्या कहना चाहिए, कमजोर होता है। और जो हम कहते हैं इंट्यूशन आ गई है, मुझे ये मैसेज आ गया है या मुझे ऐसा लग रहा है, मेरे दिल की आवाज ऐसे कह रही है, वो हमारे हायर माइंड की स्थिति होती है जो हमें थोड़ा ऊपर उठकर चीजों पर फैसला करना सिखाती है। नहीं तो हम लोअर माइंड में फटाफट से फैसले कर लेते हैं। अब ये तो हो गया हमारा एक छोटा सा ओवरव्यू कि हम हैं क्या। अब हम इन इतने लेवल हैं हमारे, तो हमें हीलिंग एक ही लेवल पे तो हो नहीं सकती है। तो हीलिंग की भी बहुत सारी मोडेलिटीज बन गई। अब आप हम अपने आसपास देखते हैं कि कितनी थेरेपीज, कितनी हीलिंग, अगर स्पिरिचुअलिटी में भी चले जाओ तो कितने तरह की चीजें हो रही हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं किसी ना किसी को किसी चीज से लाभ हो जाता है और फिर वो उन चीजों को लेकर आगे चलता है कि इस तरह करने से ये हो जाता है। तो अगर हम शरीर के लेवल पर देखें, मन के लेवल पर देखें, सोल के लेवल पर देखें, तो सबसे पहले शरीर है वो इंफॉर्मेशन मशीन है। आप इसे जैसी इंफॉर्मेशन दोगे वैसे ही बॉडी के सेल काम करेंगे। अब ये बड़ी हैरानी की बात है कि वही चीज एक व्यक्ति खाता है उसे कुछ तकलीफ नहीं होती, वही चीज दूसरा व्यक्ति खाता है उसे तकलीफ होती है। फर्क क्या है? इंफॉर्मेशन का। इंफॉर्मेशन आपने जैसी फीड की हुई है वो वैसे ही बॉडी काम करेगी। अब ये हमारे जो बॉडी के सेल होते हैं, दो तरह के जो सेल माने जाते हैं, पेरेंट सेल और सपोर्टिंग सेल। अब हम इतने टाइम से ध्यान कर रहे हैं, स्वाध्याय कर रहे हैं, सज्जन सांगत्य कर रहे हैं, तो हमारे जो पेरेंट सेल हैं, पेरेंट सेल मतलब जो हमारे मेन सेल हैं, जो जब गर्भ के समय अंदर प्रवेश किया कि कैसा हमारा ब्लूप्रिंट होना चाहिए, जिसे बार-बार हम टेम्पलेट कहते हैं, एनर्जी टेम्पलेट है, वो पेरेंट सेल हैं। लेकिन बहुत सारे सेल्स बनते बिगड़ते रहते हैं, हर दिन बनते बिगड़ते रहते हैं, हमारे बॉडी में इतने चेंजेस होते हैं, वो सपोर्टिंग सेल हैं जो अपना रोल प्ले करते हैं और चले जाते हैं। अब अगर कोई बीमारी ठीक नहीं हो रही है तो ये मान लो कि पेरेंट सेल की इंफॉर्मेशन चेंज नहीं हो रही है, जिसे एनर्जी टेम्पलेट चेंज नहीं हो रहा, इसीलिए बीमारी बार-बार आ रही है। सपोर्टिंग सेल तो चेंज होते हैं, लेकिन पेरेंट सेल की इंफॉर्मेशन चेंज नहीं हो रही। मतलब अगर मान लो कि मैंने बचपन से ये सुना है कि रात को दही नहीं खानी है, लस्सी नहीं पीनी है, ठंडा नहीं खाना है, सर्दी लग जाएगी, बुखार चढ़ जाएगा, अब ये इंफॉर्मेशन मैंने बचपन से सुनी है, अब मैं जब खाना शुरू करूंगी तो मुझे तकलीफ होगी। लेकिन एक व्यक्ति है जिसको कुछ नहीं पता है, वो सब मस्ती से खा पी रहा है कि क्या फर्क है, उसको वो इंफॉर्मेशन नहीं मिली है, तो उसकी बॉडी अपने इंटेलिजेंस लेवल पे काम कर रही है। लेकिन मैंने जो इंफॉर्मेशन ली है बचपन से, मेरी बॉडी उस इंफॉर्मेशन पे काम कर रही है। तो इसीलिए ध्यान करना इतना जरूरी है कि हमारा जो ये इंफॉर्मेशन है, सही इंफॉर्मेशन हमें मिले, सही इंफॉर्मेशन रहे और गलत चीजें जो हैं वो हमारे सिस्टम से हटती चली जाएं, यानी हमारा एनर्जी लेवल चेंज हो जाए। इसीलिए 40 डेज मेडिटेशन करते हैं, लंबे समय तक ध्यान करते हैं, पूर्णिमा ध्यान करते हैं कि वो जो पेरेंट सेल की इंफॉर्मेशन है वो चेंज हो, इंफॉर्मेशन वो इंफॉर्मेशन चेंज होगी तो आगे जैसे आप कहो कि हेड ऑफिस से जो भी इंस्ट्रक्शन दी जाएगी, नीचे के लोग तो वो इंस्ट्रक्शंस फॉलो करेंगे ना, वो इंस्ट्रक्शंस को चेंज नहीं कर सकते, उन्हें तो सिर्फ फॉलो करना है। तो जब वो हेड ऑफिस से हायर माइंड्स की इंस्ट्रक्शन चेंज होगी, लोअर माइंड शांत हो जाएगा, तो ऑटोमेटिकली सेल लेवल पे, सेलुलर लेवल पे चेंज होना शुरू हो जाएगा। इसीलिए बीमारियां ठीक हो जाती हैं। वही ध्यान है, वही स्वाध्याय है, वही सज्जन सांगत्य है। कुछ लोग ठीक हो जाते हैं, कुछ नहीं ठीक होते। क्योंकि क्यों नहीं ठीक होते? क्योंकि पेरेंट सेल की इंफॉर्मेशन ही नहीं चेंज हो रही है, वापस बार बार उन्हीं पुराने पैटर्न्स पे जा रहे हैं, ध्यान कर रहे हैं, स्वाध्याय कर रहे हैं, फिर वही गलतियां बार बार कर रहे हैं, तो वो इंफॉर्मेशन नहीं चेंज हो रही है। तो बॉडी लेवल पे अगर हम इंफॉर्मेशन बॉडी को सही देंगे तो बॉडी बहुत ही परफेक्टली काम करेगी। और इससे बढ़िया कोई ब्रह्मांड में इतनी कॉम्प्लिकेटेड कोई मशीन ही नहीं है। ये मशीन ऐसी है, ये ऐसा डिवाइस है जिससे प्रकृति ने और परमात्मा ने मिलकर बनाया है। सबसे जिसे कॉम्प्लिकेटेड हाईएस्ट ये डिवाइस है, लेकिन हमें इसे हैंडल करना नहीं आता है। और जिन लोगों ने इसको हैंडल करना समझा है, उसके विज्ञान को समझा है, उन्होंने फिर जीवन में चमत्कारिक जीवन जिया है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, ट्रस्ट the divine, कि जो भी हो रहा है अच्छा होगा, जो भी हमारे साथ होगा हमारी भलाई के लिए होगा। और ट्रस्ट your body, अपने बॉडी जिस तरह से काम कर रही है उसके प्रोसेस को ट्रस्ट करो। कई बार ऐसा होता है, आप शायद आपके साथ भी होता होगा कि आपके अच्छा नहीं लग रहा है, आपको आ, कुछ गड़बड़ लग रही है बॉडी में, ठीक नहीं लग रहा है, खाने का मन नहीं कर रहा, और सडनली आपका मन किस कोई खास चीज खाने का करता है कि ये चीज खाओ ना, ये मन कर रहा है मेरा खाने का, और जब वो खाते हो तो आप ठीक हो जाते हो। वो बॉडी का इंटेलिजेंस काम करता है। जैसे गर्भ में जब बच्चा होता है तो ऐसा मैंने सुना है कि अलग अलग चीजें खाने का मन करता है, अलग अलग तरह की चीजें खाने का मन करता है, तो वो बॉडी का इंटेलिजेंस लेवल काम कर रहा है, क्या चाहिए कैसे चाहिए, तो वो बॉडी का इंटेलिजेंस लेवल काम कर रहा है। उस समय तो हम ट्रस्ट करते हैं, सभी बड़े बूढ़े यही कहते हैं कि जो खाने का मन हो खाना, जब खाने का मन हो खाना, लेकिन उसके बाद जब वो समय निकल जाता है हम अपने बुद्धि पे आ जाते हैं, फिर फिर वो बॉडी के इंटेलिजेंस लेवल पे काम करना बंद कर देते हैं हम। तो ट्रस्ट the divine कि वो जो इंस्ट्रक्शन आपको अंदर से डिवाइन दे रहा है कि ये खाना चाहिए, अभी ये खाने का मन है, अभी इस तरह करने का मन है, कितने चेंजेस आते हैं बॉडी में, कितने चेंज आते हैं मेंटल लेवल पे, कितने चेंज आते हैं, क्योंकि वो कैसे चेंज आ रहे हैं, वो डिवाइन आपको गाइडेंस कर रहा है और फिर आप उसको ट्रस्ट करके उस तरह से कर रहे हो, अपने बॉडी को ट्रस्ट कर रहे हो, अपनी बॉडी के प्रोसेस को ट्रस्ट कर रहे हो, तो वो चीजें हो रही हैं, लेकिन बाद में हम भूल जाते हैं। अगर वही चीज हम कंटिन्यू रखें और हमें ये चीज सिखाई जाए तो हम हेल्दी ही रहेंगे। एक ऑथर है बेला स्टैनले। इन्होंने बुक लिखी है from the mundane to the magnificent, शायद किसी ने पढ़ी होगी। ये जो बुक है इनकी, ये बुक, इसमें इन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी है। मैंने सर के मुँह से सुनी थी और मैंने बाद में पढ़ी भी ये बुक। 85 इयर्स की एज में इस लेडी को लगता है कि मुझे जो सिलाई मशीन होती है वो सीखनी है, एक जुनून है कि मुझे सिलाई मशीन सीखनी है। और जब ये सिलाई मशीन, अब ये इनका माहौल ऐसे कि ये घर से बाहर नहीं जा सकती हैं, किसी ट्यूटर को घर में नहीं बुला सकती हैं, कुछ ऐसी कंडीशंस हैं, तो इन्हें सिलाई मशीन सीखने का बहुत मन है। तो वो वही हर समय थॉट 24 घंटे चलता रहता है। तो करते करते इनको आ, उस स्थिति में एक मास्टर आते हैं इनके पास और वो इन्हें कहते हैं कि सिलाई मशीन ले लो, हम आपको सिलाई मशीन सिखाएँगे। तो एस्ट्रली आके इनको पूरी वो कैसे सिलाई मशीन चलानी है, कैसे करना है, इनको वो एस्ट्रली सिखाते हैं। और फिर धीरे धीरे इनको वो गाइड करना शुरू करते हैं और बहुत सारी इनको गाइडेंस मिलती है। फिर इनको ध्यान में, उस शून्य स्थिति में ये धरती क्या है, धरती की लेयर्स कैसे बनी है, मनुष्य के शरीर कैसे ठीक हुआ है। तो इसीलिए इन्होंने बुक का नाम रखा है from the mundane to the magnificent. जो हम ये अपने आसपास एक भौतिक जगत देख रहे हैं, ये भौतिक जगत नहीं है, इसके भीतर कितनी शक्तियाँ काम कर रही हैं। तो इसमें बहुत कुछ लिखा है। थोड़ा सा मैं बताऊँ आपको कि वो एक डॉक्टर, उनको वो मास्टर जो उनको आते हैं रोज बताने के लिए, नई नई नॉलेज देने के लिए, तो इनको एक पेशेंट के बॉडी के अंदर लेकर जाते हैं, उसके सेल्स के अंदर लेकर जाते हैं और इनको बताते हैं कि डॉक्टर कैसे इलाज करता है, कैसे अंदर की इंफॉर्मेशन चेंज होती है, कैसे सेल चेंज होते हैं, कैसे कितनी शक्तियाँ उसके पीछे काम करती हैं प्रकृति की, तब वो व्यक्ति हील होता है। तो एक एक चीज इनको बहुत डिटेल में बताई जाती है। तो अगर हम ट्रस्ट करें प्रोसेस पे, मतलब ट्रस्ट द डिवाइन, जो भी इन्हें इंफॉर्मेशन दी जाती थी, बताया जाता था, उसे ट्रस्ट करती थी और अपने आप पे ट्रस्ट करती थी, तो फिर इन्होंने इतनी बढ़िया वो सारे अपने अनुभवों की बुक लिखी है। लेकिन हमें जब कोई कहता है तो हमें लगता है कि नहीं, हमारे साथ थोड़ी ऐसा हो सकता है, और उनके साथ हुआ होगा, हमारे साथ नहीं हो सकता। तो हम अपने पे भी ट्रस्ट नहीं करते हैं, दूसरों पे भी, डिवाइन पे भी ट्रस्ट नहीं करते हैं। तो होलिस्टिक हेल्थ के लिए prevention is better than cure. हमें जो चीजें मना की गई हैं वो नहीं खानी है। आज भी लोग फोन करके पूछते हैं गार्लिक क्यों नहीं खाना है। भी जब आपको डॉक्टर ने कह दिया कि अगर आप ये चीज खाओगे तो आपकी तकलीफ बढ़ जाएगी, तो हम फिर नहीं खाते। लेकिन अगर स्पिरिचुअल डॉक्टर कह रहा है कि गार्लिक नहीं खाना है, तो हम फिर बहस करते हैं, जस्टिफिकेशन देते हैं क्यों नहीं खाना। और तीन तरह का फूड आप सभी जानते हो, तामसिक, राजसिक, सात्विक।
जो ये मसाले हैं सब, ये गार्लिक है, अनियन, ये सब राजसिक फूड में आते हैं। हम समझते हैं ये तामसिक में आते हैं, ये राजसिक में आते हैं, जो भड़काते हैं अंदर से हमारे इमोशंस को, हमारे जो सेंसेस हैं उनको जो भड़काते हैं वो राजसिक में आते हैं। और जो सात्विक होता है वो बहुत ही कूलिंग इफेक्ट देता है हमारी बॉडी के लिए, बहुत ही हेल्दी होता है। इसमें नहीं जाते आज हम। तो हमेशा अपनी बॉडी को राइट इंफॉर्मेशन दो, क्योंकि ये हमारा जो कॉन्शियस माइंड है ये वॉचमैन है गेट पर। यहाँ से जो इंफॉर्मेशन अंदर जाएगी वो इंफॉर्मेशन जरूर अपना काम करेगी। अब देखो इसका बहुत सुंदर उदाहरण है कि शिवजी भगवान ने वो विष पिया लेकिन अंदर नहीं जाने दिया, वो इंफॉर्मेशन अंदर बॉडी के नहीं गई, वो वहीं पे रुक गई, तो शरीर को कोई नुकसान नहीं हुआ। लेकिन हमारे साथ ये होता है कि हम फिल्टर करते ही नहीं है, जो आता है जाने दो अंदर सब कुछ, और फिर हम बीमार हो जाते हैं, क्योंकि जो हम देख रहे हैं हम वो भी पूरा नहीं देखते। हम अपने हिसाब से चीजों को अर्थ देके उस तरह से समझते हैं, हमारा फिल्टर ही जो है वो सही से काम नहीं कर रहा है। तो हमें जो भी सुन रहे हैं उसका फिल्टर होना चाहिए कि ये बात सही है कि नहीं, क्या मेरे लिए ठीक है कि नहीं। अब मान लो हम इतने सेशन सुन रहे हैं, हर एक अपनी अपनी विजडम शेयर कर रहा है, अगर सबका सब कुछ ले लेंगे तो हम ही कंफ्यूज हो जाएंगे। हमारे लिए क्या उचित है, क्या हम ये चीज अपने लाइफ में अप्लाई कर सकते हैं? बड़ी बड़ी बातें सुन ली, बड़ा बड़ा सब कुछ कर लिया, क्या ये मैं अप्लाई कर सकती हूँ कि नहीं? अगर आपकी आत्मा उस चीजों को नहीं कर सकती है तो जबरदस्ती करने की कोशिश नहीं करो कि नहीं हमें तो बताया, अभी मान लो विशुद्ध प्रेम बताया तो हमें तो विशुद्ध प्रेम मतलब हम सब देखें, लेकिन वो जब ऊपर से रट के करते हैं चीजें तो अलग होती हैं, जब अंदर से आती हैं तो अलग होती हैं। सब्जेक्ट के लिए जानना बहुत जरूरी है, लेकिन पागलपन नहीं होना चाहिए किसी भी चीज का, क्योंकि हम अपनी नजर से देखते हैं। और यहाँ मैं आपको एक बात बताऊं, जो चीजें सिद्धांतिक दृष्टि से हमें बहुत अच्छी लगती है ना, व्यवहार में वो चीजें हमसे होती नहीं है। सिद्धांत में हम जो भी चीजें पढ़ते हैं बहुत अच्छी लगती हैं, लेकिन जब एक किसी संत के साथ होते हो, किसी लिविंग गुरु के साथ होते हो और उसके सामने वैसा जीवन जीना, परिस्थितियां आती हैं, बहुत परीक्षा होती है, बहुत कठिन होता है। तो जितना आप कर सकते हैं उतना करें, लंबी लंबी छलांगे मारने की जरूरत नहीं है, उससे हम गिरते हैं। तो नॉलेज लेना है, समझ होनी चाहिए, लेकिन आप कितना कर सकते हैं उतना ही लें। आप ओवरडोज लेने से फिर बदहजमी हो जाती है, खराबी हो जाती है, तो ओवरडोज ना लें स्पिरिचुअलिटी के भी। और जैसे जैसे हम इन चीजों को समझते हैं, जैसे हम, तो हम लोअर माइंड हमारा वीक हो जाता है, कमजोर होता रहता है, और हायर माइंड एक्टिव होता रहता है। तो हम इंफॉर्मेशन लेनी यूनिवर्स से, डिवाइन से शुरू करते हैं। हम जो इंट्यूशन आती है, जो हमें ये चीजें समझ में आती हैं, जो हमारे दिल की आवाज हम सुनते हैं, आत्मा की आवाज सुनते हैं, ये हम डिवाइन से इंफॉर्मेशन लेके, फिर इंफॉर्मेशन लेने तक ही सीमित नहीं है, फिर आपको उस इंफॉर्मेशन को, उस सत्य को जीना है जीवन में।
अगर आप जी नहीं रहे हैं तो अभी आपने सत्य को जाना नहीं है। बहुत सारे लोग फोन करते हैं कि मैडम हम तो नहीं खाते नॉनवेज, लेकिन हमें परिवार के लिए बनाना पड़ता है, ये हमारी मजबूरी है। तो मतलब अभी आपके अंदर सत्य नहीं गया है। सत्य में कोई किसी का लिहाज नहीं है। वाल्मीकि रत्नाकर डाकू था, और जब उन्होंने संतों ने कहा कि जा घर से पूछ के आ, कोई तेरे कर्मों का हिसाब देने साथ चलेगा तेरे, तो उन्होंने कहा नहीं नहीं हम क्यों चलेंगे साथ में, आपका तो काम है हमें पालना, हमें मालूम है कि कोई नहीं जाएगा, आत्मा को खुद ही अपना जाके लेखा जोखा करना है, लेकिन फिर भी हम सत्य की बात नहीं बोल ही नहीं सकते, उस पर अटल रह ही नहीं सकते, हम जस्टिफिकेशन देते रहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, और उसके लिए हमें वैसी कहानियां भी मिल जाती हैं। तो जब तक DIVINE इंटेलिजेंस जो हमें मिलती है उसके अनुसार नहीं जीते हैं तो हम हेल्दी हैप्पी नहीं रह सकते हैं। और जैसे जैसे DIVINE इंटेलिजेंस बढ़ती है, हम ध्यान करते हैं, साधना करते हैं, तो फिर वो कभी-कभी जो आती है इंटेलिजेंस, फिर हम उस इंटेलिजेंस फील्ड में ही रहते हैं। कॉस्मिक माइंड, जैसे कॉस्मिक एनर्जी को हम ले रहे हैं तो कॉस्मिक एनर्जी को लेने से क्या होता है, हम कॉस्मिक माइंड से कनेक्ट होते हैं। लोअर माइंड वीक हो जाता है, हायर माइंड एक्टिव हो जाता है, वो कॉस्मिक माइंड से कनेक्ट होता है और कॉस्मिक इंटेलिजेंस को लेना शुरू करता है। जितनी जितनी हमारी फ्रीक्वेंसी बढ़ती है उतनी ज्यादा इंटेलिजेंस हमारी बढ़ती है। इसलिए इतने ग्रंथ आए हैं, क्योंकि ये ग्रंथ किसी व्यक्ति ने नहीं लिखे हैं अपनी बुद्धि से, ये सब कॉस्मिक इंटेलिजेंस से हैं जो आज तक वो शाश्वत सत्य हम समझ रहे हैं। तो हमें एंटीबायोटिक जो दिया है संतों ने, वो दिया है स्वाध्याय, स्टडी ऑफ सेल्फ, हर दिन आत्मचिंतन करना, आत्ममंथन करना, मैंने क्या गलत किया है, मैंने क्या सही किया है। इसीलिए बुक्स पढ़ना इतना जरूरी है। और हमें लगता है कि बुक्स भी फ्री में मिल जाए तो हम पढ़ लेंगे, अगर हमें खरीद के पढ़नी पड़े तो हम नहीं पढ़ते। तो ये सबसे ज्यादा हमें इस चीज पर काम करना है कि हमें कैसा जीवन जीना चाहिए। हम बड़े-बड़े सब्जेक्ट तो ले लेते हैं, समझ भी लेते हैं, लेकिन वो जीवन में उतारते नहीं है। जैसे फॉरगिव की बात करें अगर हम, तो बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, फॉरगिव कर देना चाहिए, फॉरगिव कर देना चाहिए, फॉरगिव करने से हम सब हील हो जाता है, सब ठीक हो जाता है। लेकिन उसके लिए एक टेस्ट भी है कि आत्मा से आपने फॉरगिव किया कि नहीं। तो इसे पत्री सर बताते थे litmus test of the soul, कि अगर आपने अंदर से माफ कर दिया है उस व्यक्ति को और आप उस अवस्था में हो, आपने अपनी फ्रीक्वेंसी बढ़ा ली है, तो जब कभी वो व्यक्ति आपके सामने आए जीवन में और आपको पुरानी बातें याद आ रही हैं, तो अभी आपने माफ नहीं किया है, आपने फॉरगेट नहीं किया है। फॉरगिव के साथ फॉरगेट जुड़ा हुआ है कि भूल जाओ, रात गई बात गई। लेकिन ये बात करनी जितनी आसान है, जीवन में उतारनी उतनी मुश्किल है। तो बार बार आप अपने आप को टेस्ट करते रहो कि मैंने ये बात भूल गई, मैंने फॉरगिव कर दिया, लेकिन जब वो व्यक्ति मेरे सामने आता है, वैसी परिस्थिति आती है, तो क्या मेरा पुराना रिकॉर्ड बजना शुरू हो जाता है कि इसने ऐसा किया था वैसा किया था। अगर पुराना रिकॉर्ड बज रहा है तो आपने अभी वो बातें अंदर से छोड़ी नहीं है।
वो आपकी आत्मा का लिटमस टेस्ट है। बार बार यूनिवर्स आपको टेस्ट करता है कि आपने छोड़ा कि नहीं छोड़ा, छोड़ा कि नहीं छोड़ा। अगर आप फिर वही सीडी प्ले करने लग जाते हो अपने अंदर, तो फिर अभी आपने वो टेस्ट पास नहीं किया। तो इसलिए ये चीजें, ये इम्प्रिंट तब हटते हैं जब हम इन पर अपना आत्मचिंतन करके मेहनत करते हैं। तो हर एक बात ये करता है कि मेरा सोल पर्पस क्या है। बहुत सोल पर्पस के लिए हम बहुत तड़पते रहते हैं, सोल पर्पस पता चले। सोल पर्पस जो भी हम लेकर आए हैं, आत्मा उस पर चुपचाप से काम करती रहती है और आत्मा अपना पर्पस माइंड को भी पता नहीं चलने देती है। आप देखो कितनी कितनी स्थितियों में मन काम करना बिल्कुल बंद कर देता है, समझ ही नहीं आती है, तब आत्मा अपना काम करती रहती है और आत्मा मन को पता भी नहीं चलने देती है कि वो क्या कर रही है और वो अब क्या करने वाली है। बहुत सारी लाइफ में ऐसी सिचुएशंस आती हैं जब बिल्कुल हम शून्य से हो जाते हैं, हमें पता नहीं चलता, तो आत्मा उस समय हायर माइंड जो है वो आकर कंट्रोल ले लेता है। लोअर माइंड बिल्कुल डरा सा सहमा सा हो जाता है, उसे पता ही नहीं चलता क्या करना है क्या नहीं करना। और जैसे ही हायर माइंड आकर कंट्रोल करता है, आपकी देखने का नजरिया, सोचने का नजरिया, फैसला करना, सब कुछ बदल जाता है। इतनी मेहनत जो हम कर रहे हैं इसीलिए कर रहे हैं कि हमारा हायर माइंड एक्टिव हो, हम कॉस्मिक इंटेलिजेंस से कनेक्ट होके वहां उस DIVINE PHARMACY से अपनी हीलिंग के लिए जो चाहिए वो ले सकें। लेकिन उसके लिए हमें अपने में बहुत सारे चेंजेस लाने पड़ते हैं। तो हर एक के स्पिरिचुअल मिशन धरती पर जन्म लेने के आत्मा के दो कारण सबके सेम है, हर एक के सेम है दो कारण। ये खुर्शीद भावनगिरी की बुक में लिखा हुआ है, the laws of spirit world में, दो कारण हर एक आत्मा के जन्म लेने के सेम है, स्पिरिचुअल मिशन, सेल्फ इंप्रूवमेंट। ये गलती की थी, अब इस बार नहीं करूंगी, ये लेसन सीखा, अब जाके मुझे इसका टेस्ट देना है, इसको पास करना है। सेल्फ इंप्रूवमेंट, जो सीखा उसका टेस्ट देके पास करके आगे बढ़ना है, अपने आप को सुधारते चले जाना है। दूसरा है सेल्फलेस सर्विस, कि दूसरों को सुख देने के लिए उनकी मदद करना, जो हम पिछले कुछ सेशंस में सीख रहे हैं कि मैं क्या कर सकता हूं दूसरे की मदद के लिए बिना किसी अपेक्षा के, मैं क्या अच्छा कर सकता हूं। उसने जो भी किया मेरे साथ वो उसकी बुद्धि थी, लेकिन मैं अच्छा क्या कर सकता हूँ, तो मैं दूसरों के लिए क्या करूं, दूसरों की भलाई मैं कैसे करूं, मैं कैसे दूसरों को सुख देने का साधन बन जाऊं। ये सेल्फलेस सर्विस सीखने आत्मा आती है, हर आत्मा आती है। कोई जल्दी सीखता है, कोई देर से सीखता है, कोई जन्मों में सीखता है, कोई जल्दी सीख के आगे बढ़ जाता है। तो ये हर आत्मा के दो लेसन हर एक आत्मा के लिए सेम है। तीसरा लेसन सबका अलग अलग है, जिस पर हमें मेहनत करनी पड़ती है और इसमें फंसते इसी में है, बहुत फंस जाते हैं। तीसरा है make a difference, growth of the soul. ठीक है, हम अपनी इंप्रूवमेंट भी कर रहे हैं, दूसरों की मदद भी कर रहे हैं, क्या आत्मा के स्तर पर आगे हम बढ़ रहे हैं कि नहीं बढ़ रहे हैं आत्मा के स्तर पर? तो ग्रोथ ऑफ द सोल, उसमें क्या है कि जो हमारे टैलेंट हैं, जो ईश्वर ने, प्रकृति ने, नेचर ने हमें दिया है, उसका इस्तेमाल हम कैसे करते हैं। अब यहां से जैसा हम करते हैं, जो कहते हैं ना जैसा बोगे वैसा काटोगे, यहाँ से ये सिद्धांत हमारे ऊपर बिल्कुल क्लियरली लागू होता है कि हमें उस DIVINE PHARMACY से कौन-कौन सी मेडिसिन किस समय मिलेगी, कैसे मिलेगी, कैसे हमारी हीलिंग होगी, कि हम उस कुदरत के दिए हुए टैलेंट का कैसे इस्तेमाल करते हैं। अगर हम कुदरत के दिए हुए टैलेंट का इस्तेमाल करते हैं पैसा कमाने के लिए, मान लो किसी को म्यूजिक आता है बहुत अच्छा, ठीक है, उसका प्रोफेशन है, लेकिन अगर सिर्फ वो पैसा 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 ही कमा रहा है तो वो दिए हुए टैलेंट का सही इस्तेमाल नहीं कर रहा। उसे सर्विस भी करनी चाहिए, डिफरेंस क्रिएट करना चाहिए। कैसे कि ठीक है वो पैसा कमा रहा है, लेकिन उसे जरूरतमंद जो पैसे नहीं दे सकता, जिसे शौक है सीखने का, उसे फ्री में भी सिखाना चाहिए, सर्विस करनी चाहिए कि उसके उस जगह पर होने से क्या चेंज हो सकता है, क्या बेटर हो सकता है। तो जितने हिस्से में धरती के हम हैं, हम बड़ी-बड़ी बातें करते हैं कि हम धरती की ऊर्जा को बदल देंगे, स्वर्ग बना देंगे, हम अपने आप को स्वर्ग बना लें, हम अपनी ऊर्जा को बदल लें, तो हमारा जितना दायरा है उतने में ही अगर हम चेंज ले आ, आ जाएगा चेंज, तो हमने बहुत बड़ी सर्विस कर दी है धरती की, ह्यूमैनिटी की। लेकिन हम अपने पर काम नहीं करना चाहते, हम वो बड़े-बड़ी चीजों को पकड़ लेना चाहते हैं। तो अगर इसमें एक छोटा सा एग्जाम्पल अगर आप लो कि ये कहा जाता है कि सेशन के बाद एक्सपीरियंस शेयर करना है, तो वीडियो बंद करके हम बैठ जाते हैं। वो टैलेंट है हमारा, हमें मास्टर्स ने कुछ बताया है, कुछ ब्लिस दिया है, कुछ ऐसी फीलिंग दी है, हमें अंदर से बहुत अच्छा लग रहा है, हमें उ-, उसमें कुछ खर्चा भी नहीं होना, वो भी बताने में हमारी हिम्मत नहीं होती है। बार बार कहने पर भी कि आप आगे आके स्व-, स्वाध्याय करो, आप आके सेशंस लो। पत्री सर ने ये प्लेटफॉर्म क्यों बनाए हैं? ये किसी एक का प्लेटफॉर्म नहीं है, ज्ञान भारत है, ये जितने भी प्लेटफॉर्म है किसी एक का नहीं है, सभी का है। क्या हम इन प्लेटफॉर्म्स को यूज कर पा रहे हैं जैसा हमें करना चाहिए? इतने बड़े-बड़े हम सब्जेक्ट समझ रहे हैं, मैं क्या डिफरेंस क्रिएट कर सकता हूँ? अगर मान लो कि मुझे या नीता मैम को टैलेंट है, हम पढ़ के किसी को समझा सकते हैं, तो हम अपने टैलेंट का कैसा इस्तेमाल कर रहे हैं? अगर हम ईगोइस्टिक हो रहे हैं कि देखो जी मुझे तो इतना नॉलेज इतना पता है, तो हम अपने टैलेंट का सही इस्तेमाल नहीं कर रहे। लेकिन हम जब ये सोच रहे हैं कि जो मुझे समझ में आई मैं बांटूं इसको, ये मेरा नहीं है, ये यूनिवर्स ने दिया है, ये उधारी है मेरे ऊपर, तो मैं इसको बांट दूं तो यूनिवर्स और देगा, तो मैं क्या डिफरेंस क्रिएट कर सकती हूँ? तो जब आप डिफरेंस क्रिएट करना शुरू करते हो तो आपका जीवन चमत्कारिक हो जाता है। और सबसे बड़ी चीज जो हमें सीखनी है, ध्यान स्वाध्याय और सज्जन सांगत्य के बाद सर्विस। और यहाँ पे हम मार खा जाते हैं। सर्विस कई तरह से हम कर सकते हैं, लेकिन हम अपना, अपने आप को पकड़े रखते हैं। अब ये मैंने आपको एक बात की कि ये प्लेटफॉर्म है, आप आइए, ध्यान सिखाइए, ध्यान करिए, स्वाध्याय करिए, ओपन प्लेटफॉर्म है, लेकिन ये भी सर्विस हम करना नहीं चाहते।
अब जैसे नीता मैम है, इनका ज्ञान भारत ये एडवांस हो गया थोड़ा, क्योंकि कोरोना टाइम से चला, एडवांस हो गया। अब सर ने तो, सर को तो हर लेवल की चीज चाहिए, तो सर ने कहा कि पिरामिड कॉल सर्विसेज शुरू करो हर स्टेट में, कि जो लोग फोन पे ध्यान सीख सके, आ जा नहीं सकते हैं, फोन पे ध्यान सीख सकें। अब वो सर ने प्लेटफॉर्म शुरू कराया, तो सर ने मुझे कहा कि ये ट्रेनिंग सेंटर है, आप लोगों को ट्रेनिंग दो ऑनलाइन कि वो ध्यान कैसे करना है, उनको डर लगता है, घबराहट होती है, तो आपके प्लेटफॉर्म पे आके वो सीखें और फिर वो अपना सेवा करें। लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद क्या हम इस्तेमाल कर पा रहे हैं उनको? हम चाहते हैं हम बिल्कुल सही रहें, हमारा परिवार सही रहे, लेकिन क्या सर्विस देने के लिए हम तैयार हैं? अगर आप देने के लिए तैयार नहीं हो अंदर से, तो फिर आपको यूनिवर्स क्या दे आपको? खाली कप होगा तो उससे भरा जाएगा, जो ऑलरेडी भरा है उसमें क्या भरा जाएगा, जो भी डाला जाएगा वो बहता रहेगा, तो आप उसका लाभ नहीं ले पाओगे। तो हमें अपने रिसोर्सेज को शेयर करना है। बुद्धि है, ज्ञान बांटिए, समय है, समय बांटिए। आपके पास श्रमदान, अभी हमारे सिख धर्म में तो श्रमदान का इतना महत्व है, जिसे सेवा कहा जाता है, कि कोई भी सेवा छोटी बड़ी नहीं है। मैं जब पिरामिड वैली जाती थी, बड़े-बड़े प्रोग्राम्स होते थे, तो वहां पे वॉलंटियर्स आते थे, अलग-अलग स्टेट से वॉलंटियर्स की मीटिंग्स होती थी, उन्हें बताया जाता था कि आपकी क्या, अ, क्या काम करना है, आपको क्या सेवा करनी है, आपको क्या सेवा करनी है। तो मैं अपनी बात बताऊं तो मुझे लगता था मुझे तो रिसेप्शन काउंटर पे बिठा दें, मैं रिसेप्शन पे एंट्री करके वो सब करके मैं कर लूंगी, या मुझे कोई, अ, फूड काउंटर पे भेज दें, इधर भेज दें, मतलब मैं ऐसी सर्विस कर सकती हूँ। और मैं इतनी हैरान हुई, इतने ऐसे मास्टर थे जिन्होंने अपनी इच्छा से कहा कि हम वॉशरूम्स को साफ करने की सर्विस लेते हैं। तो मैंने अपने आप को तोला कि मैं कर सकती हूँ, उस समय तक मैं नहीं कर सकती थी, शायद आज भी मैं शायद ना कर पाऊँ। तो हर, हर इसका मतलब ये नहीं है कि जहां पे आपको लोग देख रहे हैं वो सर्विस है। असल सर्विस वो है जहां आपको कोई देख नहीं रहा, गुरु देख रहा है, सिर्फ गुरु देख रहा है आपको और आप सर्विस कर रहे हो, वो सर्विस है। लोगों की नजरों में आना सर्विस नहीं है, सर्विस वो है गुरु की नजर के नीचे आ जाना। तो इसीलिए हमारे इसमें किसी भी छोटे सर्विस को छोटा नहीं कहा जाता। झाड़ू लगाना, पोछा लगाना, ए, जो हम, हम, हम चप्पल भी नहीं कहते, जोड़े कहते हैं। जोड़े मतलब जो जोड़ के रखने वाला है, तो चप्पलों को भी जोड़ा कहा जाता है कि ये भी जोड़ना है, उनकी भी सेवा, बूट वो पॉलिश करना, साफ करना, उनको इज्जत से रखना करना, ये सब चीजें हमारे इसका एक पार्ट है, श्रमदान का पार्ट है। हम ये सोचे कि हमने तो भाई पैसे दे दिए, भंडारा लगा दिया, हो गया हमारा काम, हमने तो कर दी, बहुत सेवा कर दी, लेकिन अगर श्रमदान नहीं कर रहे हैं तो वो सेवा कंप्लीट नहीं है। सेवा आप सब जानते हो, तन मन और धन कहा जाता है। तन माइनस मन धन नहीं होता, मन माइनस तन धन नहीं होता, और तन मन माइनस धन सेवा नहीं होती। तीनों को मिलाकर हर धर्म में सेवा करने के लिए कहा गया है, श्रम दान करना।
धन दान करना, ज्ञान दान करना, समय दान करना, और सबसे उत्तम है ध्यान दान करना। ये मैंने सिर्फ स्पिरिचुअल लिए है, अन्न दान है, वस्त्र दान है, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, लेकिन ये हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम ध्यान दान। अगर ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता तो पत्री सर पहला प्रिंसिपल ये नहीं बनाते थे कि आनापाना सती ध्यान करो और आनापाना सती ध्यान सिखाओ। ये एक प्रिंसिपल है, दो नहीं है। हर एक धर्म में ये बताया गया है कि आप जो जान पा रहे हो, जो सीख रहे हो, उसे बांटो, सिखाओ। सर कहते थे ए आता है ए सिखाओ, बी आता है बी सिखाओ। जब आप इस तरह से सेवा करनी शुरू करते हो, श्रम दान, धन दान, ज्ञान दान, समय दान, ध्यान दान, तो यूनिवर्स जो मास्टर्स देख रहे हैं आपको, वो ऑटोमेटिकली जब आप किसी सिचुएशन में आते हो, ये आप अपनी इन्वेस्टमेंट कर रहे हो। आप ब्रह्मांड के कोष में, जैसे आप बैंक में जमा करते हो, आप इन्वेस्टमेंट प्लान लेते हो, ये जो आप सेवा कर रहे हो, ये आप ब्रह्मांडीय कोष में जमा कर रहे हो। और जब आपको कभी जीवन में जरूरत पड़ेगी तो उस DIVINE PHARMACY से आपको जैसी दवाई चाहिए वैसी मिलेगी, क्योंकि आपने दूसरों की मदद की है। अब हम दवाई तो चाहते हैं बेस्ट हमें मिल जाए, लेकिन हम करेंगे कुछ नहीं, तो कैसे होगा? तो इस DIVINE PHARMACY से दवाई उसी को मिलती है जो डिवाइन के लिए काम करता है। और काम करना इतना इजी है डिवाइन के लिए, आज की डेट में आपको कहीं बाहर नहीं जाना है। अपना मोबाइल ऑन करो, अपना लैपटॉप ऑन करो और आप अपना सेवा करनी शुरू करो, उसी में सब कुछ आ जाता है। आप अपना समय भी दे रहे हो, जो आपको समझ आ रही है वो भी दे रहे हो, जो ज्ञान आपको मिल रहा है कुदरत से वो भी बांट रहे हो। तो क्या होता है, इस ब्रह्मांड में कुछ भी फ्री नहीं है। अब नीता मैम ने बता दिया, संगीता मैम ने बता दिया, सेशन ले लिया, मैंने बता दिया, और इतने मास्टर्स ने आकर बता दिया, लेकिन आप कुछ भी उसमें योगदान नहीं डाल रहे हो, खाली पैसिव लिसनर की तरह सुनी जा रहे हो। तो ब्रह्मांड तो देख रहा है ना कि आप क्या कर रहे हो। तो इस ब्रह्मांड में कुछ भी फ्री नहीं है। तो क्या होगा, इतना ज्ञान लेने के बाद भी जब आपको उस ज्ञान की जरूरत पड़ेगी तो आपके ब्रेन से वॉश कर दिया जाएगा, क्योंकि आपने देना सीखा ही नहीं है, तो वो वॉश हो जाएगा। और अगर आप ये चीजें कर रहे हो, आप डिवाइन के साथ हो, आप जो भी आपको बताया जा रहा है, समझाया जा रहा है, जो भी आपको इंट्यूशन आ रही है, आप उसके अनुसार काम किए जा रहे हो, तो आपकी ये इन्वेस्टमेंट जमा होती जा रही है, ये ब्याज पे ब्याज बनता चला जा रहा है। और जैसे ही आपके जीवन में कोई ऐसी परिस्थिति आएगी जहाँ आपको जरूरत है ज्यादा एनर्जी की या किसी हेल्प की, तो आपको डिवाइन से इमीडिएटली हेल्प मिल जाएगी। हम जाते हैं ना तो हम एक कार्ड जमा करते हैं हॉस्पिटल में मेडिक्लेम का, तो फ्री हो जाता है सब कुछ, क्योंकि हमने वो थोड़ा थोड़ा इन्वेस्टमेंट किया है। तो क्या हमने डिवाइन इसमें स्पिरिचुअल में इन्वेस्टमेंट किया है जो गुरुओं ने बताया है?
अगर हम कर नहीं रहे तो कहाँ से मिलेगा? तो इसीलिए ये चीजें करनी बहुत जरूरी है, तन मन और धन से। मान लो कि बुक है तो हमें लगता है कि बुक फ्री में मिल जाए तो फ्री में पढ़ लेंगे, फ्री में बुक पढ़ लो आपको ज्ञान मिल जाएगा। लेकिन जब उस ज्ञान की सबसे ज्यादा जरूरत होगी वो आपके दिमाग से हट जाएगा, डिलीट हो जाएगा। आपको बाद में याद आएगा, अरे ये तो मुझे पता था, उस समय क्यों नहीं याद आया, क्योंकि आपने ईमानदारी से काम नहीं किया। आपको ईमानदार रहना है अपने स्वयं के प्रति कि जहां भी मैंने कुछ लिया है वहां मुझे कुछ देना भी है। और आप देखो कि, अ, मंदिर का तो मैं इतना नहीं जानती हूँ, लेकिन मैं अपने उसमें जानती हूँ गुरुद्वारे में कि गोलक होती है। जब हम जाते हैं मत्था टेकते हैं तो गोलक में हम पैसे डालते हैं कि गुरु के पास खाली हाथ नहीं जाना है, कुछ तो कुछ डालना है। हम डालते हैं जितनी भी हमारी श्रद्धा होती है। उसके बाद हम बैठते हैं, हम कीर्तन सुनते हैं, कथा सुनते हैं। वहां भी एक बॉक्स पड़ा रहता है। क्यों पड़ा रहता है कि ये टोकन ऑफ ग्रेटिट्यूड है। वो हमने गुरु को श्रद्धा से दे दिया, वो एक अलग चीज है। लेकिन ये जो हम देते हैं, जो ज्ञान बांट रहा है, जो हमारे साथ विजडम शेयर कर रहा है, कीर्तन कर रहा है, भजन सुना रहा है, कथा सुना रहा है, वहां पर जो बॉक्स पड़ा रहता है वो हमारा टोकन ऑफ ग्रेटिट्यूड है कि मान लो किसी ज्ञान से आपकी आत्मा तरबतर हो गई, किसी भजन से आपको इतना आनंद आ गया, अब आप तो आनंद लेके घर चले गए, तो बस खत्म हो गई कहानी। लेकिन आपने अगर टोकन ऑफ ग्रेटिट्यूड, आपने चाहे दस रुपए डाले, ग्यारह डाले या इक्कीस डाले, वो आप, वो आपकी अपनी श्रद्धा है, आपकी अपनी कितनी कैपेसिटी है। लेकिन जब आप जो लिया, आनंद जो लिया और इमीडिएटली आपने दिया भी, तो ब्रह्मांड तो देख रहा है। तो DIVINE PHARMACY आपके लिए सदा खुली है। लेकिन अगर आप नहीं दे रहे हो, लेते चले जा रहे हो, तो DIVINE PHARMACY फिर वो आपको बंद है, जरूरत पड़ने पर वो चीजें नहीं मिलती हैं आपको। और ये आप करके अजमा के देखो। मेरी ग्रैंड मदर थी, वो जाती थी, उनकी गुरुद्वारे में समाधि लग जाती थी, कोई उनके पास नहीं बैठता था, इतना वो समाधि में चली जाती थी, इतना उन्हें आनंद आता था। जब वो आनंद से तरबतर हो जाती थी, उस समय इतने साल पहली बात है, अभी पचास साल हो गए, अभी वो अपने उसमें, उस समय तो एक रुपया भी बहुत होता था, एक रुपये दो रुपया वो अपने बांध कर रुमाल में लेकर जाती थी। जब उनकी आत्मा कहीं एस्ट्रल ट्रेवल करके आई, कहीं से उन्हें ज्ञान मिला, ऐसी तरबतर हो गई, तो वो उसी समय वो उठकर वो पैसे वहां पर डाल देती थी, टोकन ऑफ ग्रेटिट्यूड। तब मुझे ये चीजें समझ नहीं आती थी, आज समझ में आती है कि वो कितना जरूरी होता है टोकन ऑफ ग्रेटिट्यूड, कि आपने क्या दिया है, एक दिया है, दस दिए हैं, सौ दिए, हजार दिए, वो नहीं, लेकिन आपने देना सीखा है, आपने जो लिया है उसका कुछ प्रतिशत आपने दिया भी है, तो आपको वो डिवाइन हमेशा सपोर्ट करता है, हर एक सिचुएशन में सपोर्ट करता है। लेकिन अगर हमारा ये स्वभाव नहीं है तो फिर हमें वो DIVINE PHARMACY सपोर्ट नहीं करती है। तो हमें इन सब चीजों का बहुत माइन्यूटली जीवन में उतारना है। अब नीता मैम ने बुक छापी, तुम शाश्वत हो, इतने सेशन हो रहे हैं, सब चीजें हो रही हैं, लेकिन अगर हम बुक नहीं लेते हैं, नहीं पढ़ते हैं, तो मतलब हम वैल्यू नहीं करते हैं उन चीजों का। हम चाहते हैं कि हमें डिजिटली फ्री में सब कुछ मिल जाए। और आज की डेट में मुझे अभी दो दिन पहले ही ये चीज समझ में आई, किसी ने शेयर किया, फिर मैंने उसमें सोचा कि इसमें क्या सही है। ऐसा नहीं कि जिसने जो शेयर किया मैंने ले लिया और उसको अप्लाई कर दिया, नहीं, उसको सोचा कि ये कहाँ तक सही है बात, तो मुझे बहुत अच्छी लगी, लेकिन मैंने उसमें चेंज किया, अमेंडमेंट किया कि ये पूरी सही नहीं है। अब मैं और नीता मैम बात करते हैं तो कई बातों में नीता मैम मुझसे सहमत नहीं होती है, कई बातों में मैं उनसे सहमत नहीं होती हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम दूरी बना रहे हैं। अपने अपने लेवल पे अपनी अपनी बुद्धि के हिसाब से हम काम कर रहे हैं और हर एक को करना ही चाहिए। ये नहीं कि आँखें बंद करके अब किसी के पीछे चल पड़े, नहीं आप तो ठीक कह रहे हो, आप ठीक कह रहे हो, नहीं, हर एक की अपनी जर्नी है। तो हम डिजिटल सर्विस कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको अभी बताया कि आप प्लेटफॉर्म पे आप ध्यान करा सकते हो, ध्यान सिखा सकते हो, आप अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हो, आप किसी बुक का स्वाध्याय कर सकते हो। ये ओपन प्लेटफॉर्म है आपके लिए। और आपको आज यूट्यूब पे इतने चैनल हैं, इतना सब कुछ है, ज्ञान इतना भरा पड़ा है। आप पहले तो ये बहुत आसान है, लाइक सब्सक्राइब और शेयर फटाफट से बटन दबा दो, लेकिन आपको समझदारी से करना है। पहले तो कोई भी वीडियो जो आया है, कोई इंफॉर्मेशन आपके व्हाट्सएप पे आई है, पहले उसे पूरी सुनो ध्यान से। सुनने के बाद देखो कि क्या वो मेरे काम की है, क्या इसमें कुछ ऐसी सच्चाई बात है या सिर्फ कॉपी पेस्ट का मामला है। तो अगर वो कॉपी पेस्ट का मामला है और आपको लग रहा है कि ये नहीं, इसमें कुछ ऐसा नहीं है, तो उससे मत शेयर करो। आज की डेट में हम इतने कर्मा घर बैठे बैठे खराब कर रहे हैं। इधर से इंफॉर्मेशन आई, नेगेटिव आई, उधर से आई, फटफट फटाफट से शेयर कर दिया, अरे ये हो रहा है, ये हो रहा है। ये बहुत बड़ा कर्मा बना लेते हैं हम घर बैठे बैठे। बहुत समझदारी से शेयर करना चाहिए। और जहाँ आपको लगता है कि ये बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन है, वहाँ आप सिर्फ आपके एक टच करने से, लाइक करने से या शेयर करने से या सब्सक्राइब करने से किसी की जिंदगी बदल जाती है। और जो इतनी मेहनत कर रहा है, अगर आपको लग रहा है तो आपको उसकी मेहनत को एक्नॉलेज करते हुए उसे सपोर्ट करना चाहिए। हम ना तो लाइक करते हैं, ना शेयर करते हैं, ना सब्सक्राइब करते हैं, बस लिए चले जाते हैं। और लेते भी कैसे हैं कि अरे ये थंबनेल देखा बहुत बढ़िया है, शेयर कर दो। हमें खुद नहीं पता उसमें क्या है, काम का है काम का नहीं है। तो आज की डेट में ये जो डिजिटल पॉल्यूशन हम फैला रहे हैं ना, तो ये बहुत गलत है। हमें बहुत समझदारी से जो भी चीज शेयर करनी है पहले उसे परखो, तब शेयर करो। ये नहीं कि ये किसी ने कहा कि ये डिजिटल सेवा बहुत आसान है, आज की डेट में कुछ नहीं करना, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, लेकिन नहीं, लाइक शेयर सब्सक्राइब तब करो जब आपके अंदर से लगे कि हाँ ये इंफॉर्मेशन सही है, ये मुझे शेयर करनी चाहिए। तो देखो आप अगर ये आज से अप्लाई करोगे ना तो कल व्हाट्सएप में सिर्फ चार पांच ही मैसेज आएंगे, ये व्हाट्सएप भरा हुआ नहीं होगा, क्योंकि सारे कॉपी पेस्ट के मैसेज हैं। मैंने एक बार क्या किया कि एक मैसेज आया मेरे पास और मैंने वो सुना, बीस पच्चीस मिनट का मैसेज था, मैंने पंद्रह मिनट सुना, वाह बहुत बढ़िया मैसेज है। मैं वैसे ऐसा करती नहीं, पर उस दिन मुझसे गलती हुई, बहुत बढ़िया मैसेज है, मैंने सारे ग्रुप्स में डाल दिया, सारे ग्रुप्स में डाल दिया। जिसने मुझे वो मैसेज पर्सनली भेजा था उसने मुझे थोड़ी देर बाद कॉल करके कहा कि आप कह रहे हो कि बहुत बढ़िया मैसेज है, आपने मैसेज पूरा सुना है? मैंने कहा नहीं, मैंने पूरा नहीं सुना, पंद्रह मिनट सुना, बहुत बढ़िया था, तो मुझे लगा अभी शेयर कर देना चाहिए, तो मैंने शेयर कर दिया। उसने मुझे कहा पंद्रह मिनट के बाद वाला सुन के फिर मुझे फोन करना। मैंने कहा क्या क्या हो गया? कह रही नहीं आप खुद सुनो, क्या है उसमें शेयर करने लायक जो आपने फटाफट शेयर कर दिया। तो मैंने वो मैसेज सुना, मैंने सिर पकड़ लिया अपना, इतनी बड़ी गलती मैंने कैसे कर दी। फिर मैंने सारे ग्रुप्स में से वो मैसेज डिलीट करने का टाइम उस समय निकल गया था, डिलीट नहीं हो सकता था। मैंने सारे ग्रुप्स में मैसेज डाला कि मुझसे गलती हुई है, मैंने बिना सुने ये मैसेज शेयर किया है, ये इंफॉर्मेशन सही नहीं है, प्लीज इस मैसेज को मत पढ़िएगा, मत खोलिएगा, मैं सबसे माफी मांगती हूँ, आज के बाद मैं ऐसी गलती नहीं करूंगी। ये बहुत बड़ा कर्मा बन जाता है अगर हम ये चीजें करते हैं। तो आपको जो भी शेयर करना है आप पहले खुद समझो, अच्छा लगा तो ये डिजिटल सेवा है, फिर उसको लाइक करो, फिर शेयर करो, और वो आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करो। नहीं अगर अच्छा लगता, आज आपको अच्छा लगा, आपने सब्सक्राइब किया, थोड़े दिन बाद आपको लगता है कि अरे इसमें तो पहले तो इन्फॉर्मेशन ठीक थी, अब इन्फॉर्मेशन ठीक नहीं है, तो उसका भी आपके पास ऑप्शन है। You are the powerful. अगर हम बोलते हैं ना, हम हर तरह से पावरफुल हैं। चारों तरफ से इतनी बम्बार्डेड इंफॉर्मेशन आ रही है हमारे पास, इतनी बम्बार्डेड इंफॉर्मेशन आ रही है कि हम उस इंफॉर्मेशन को हमारा माइंड एब्जॉर्ब करने की स्थिति में ही नहीं है। और जैसे हमने पहले स्लाइड्स में जाना कि बॉडी वर्क्स ऑन इंफॉर्मेशन, तो आप अपने अंदर इंफॉर्मेशन डाल क्या रहे हो ये तो देखो। आप आप चाहते हो कि हर चीज सही हो जाए। किसी ने मुझे फोन करके बोला मैडम मेरा ना सुबह उठने का मन नहीं करता, मुझसे ध्यान नहीं होता, दो महीने दो साल हो गया मुझे करते हुए, लेकिन मुझसे नहीं हो रहा है, तो मैं क्या करूं? ठीक है आपकी तबीयत ठीक नहीं है, आप ध्यान नहीं कर पा रहे हो, तो क्या आप परिवार के लिए खाना भी नहीं बनाते हो? क्या आप खाना खाते भी नहीं हो? कौन सा काम छोड़ देते हो आप फिर दिन में? सिर्फ एक ध्यान करना छोड़ते हैं, बाकी सारे काम करते हैं। सिर दर्द हो गोली खा के भी काम करेंगे, खाना भी बनाएंगे, खिलाएंगे, कहीं पार्टी में जाना है वो भी जाएंगे, ध्यान करना छोड़ देंगे। और हम चाहते हैं कि DIVINE PHARMACY से हमारे लिए तो फर्स्ट फर्स्ट क्लास सप्लाई आती रहे, तो कैसे आएगी सप्लाई? आपको पहले कुछ करना है उसके लिए। फिर आप देखो कि एक में आपने शायद सुना होगा, तो मैंने उन, उन्हें ये कहा कि आप ये संकल्प अपने मन में ये पक्का कर लो कि जिस दिन मैं सुबह ध्यान नहीं करूँगी, मेरी तबीयत खराब है, मेरे से बैठा नहीं जा रहा, मैं ध्यान नहीं कर पा रही हूँ, तो उस दिन मैं खाऊँगी भी नहीं, पूरा दिन नहीं खाऊँगी। ये मन एक बिगड़ा हुआ बच्चा है, जैसे बिगड़े बच्चे को सुधारते हैं ना, ऐसे इसे सुधारना पड़ता है। अगर आप इसकी बातें मानते रहोगे तो ये अपनी मनमानियाँ कराता रहेगा आपसे। अगर सज्जन सांगत्य करते हुए आपका अकेले बैठकर साधना करने का मन कर रहा है तो आपका रास्ता सही है, लेकिन अगर आपको ये लग रहा है कि मैं तो अकेले कर लूँगा या मैंने तो बस सज्जन सांगत्य कर लिया, मुझे अकेले करने की जरूरत नहीं है, तो दोनों चीजें सही नहीं है। पत्री सर ने ये प्रिंसिपल दिया कि अपने अनुभव दूसरों को बताओ और दूसरों के अनुभव सुनो। एक ही प्रिंसिपल है, दो नहीं है। तो पहले तो आप ये डिजिटल सर्विस कर सकते हो कि आपके सब्सक्राइब करने से, आपके लाइक करने से आप एनर्जी शेयर कर रहे हो। यूनिवर्स देख रहा है, ये मत सोचो कि चैनल को फायदा हो रहा है, यूनिवर्स देख रहा है कि आप सर्विस में लगे हुए हो, तो आपको जब आपको जरूरत होगी तो आपको भी वो सेवा दी जाएगी। तो हमें क्या करना है, अगर हमें नहीं अच्छा लगता तो हम अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। कितनी देर लगती है अनसब्सक्राइब करने में? हम जब नहीं अच्छी लग रही कोई चीज तो अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। लेकिन ये बहुत समझदारी होनी चाहिए हमें कि हमें क्या शेयर करना है, कितना शेयर करना है और कैसे शेयर करना है। और सबसे जरूरी बात, कितने लोग नींबू मिर्ची लेकर जाके चौराहे पे फेंकते हैं, ध्यान भी करते हैं और फिर नजर लग जाती है तो नींबू मिर्ची लाके चौराहे पर हम लाके घर में करके जो भी टोटका करके हम फेंक देते हैं। किसके लिए फेंकते हैं? कि हमारी बला दूसरे के सिर चढ़ जाए। चौराहे में फेंक दो, जो इसके नींबू से ऊपर से निकलेगा वो बला उसको चढ़ जाएगी। तो बच बच के लोग निकलते हैं, मैं भी बच के निकलती थी, नींबू से बच के निकलते थे कि ये कोई करके फेंक गया है। तो अगर हम, कितनी गहरी बात है कि हम अपनी बला दूसरे के सिर पर डालना चाहते हैं, हमारी तो उतर जाए दूसरे पे चढ़ जाए, तो क्या DIVINE PHARMACY से हमें दवा मिलेगी? छोटी छोटी बातें हैं, ये हमारे डर को दर्शाता है। जो हमें नींबू मिर्ची दे रहा है उसको कुछ नहीं हो रहा, जो हमसे शनिवार को तेल लेके जा रहा है वो उस, उस, उसी तेल को बेच रहा है, उसी तेल में पकौड़े बना के खा रहा है, उससे कुछ नहीं हो रहा, लेकिन हम ध्यान कर रहे हैं फिर भी हमें डर लग रहा है कि हम अपनी नजर उतार लें, हमारी बला किसी दूसरे पे चढ़ जाए। तो डिवाइन तो देख रहा है ना आपको कि आप क्या कर रहे हो। तो कर भला हो भला, अंत भले का भला। अगर हमें ये सिद्धांत नहीं आया तो DIVINE PHARMACY हमारे लिए बंद है। हमें डिवाइन पे ट्रस्ट करना चाहिए। ये गूगल पे एक स्टोरी है बहुत प्यारी कि डॉक्टर मार्क हुए हैं कैंसर स्पेशलिस्ट, ये रियल स्टोरी है।
कैसे डिवाइन पे ट्रस्ट करने से चीजें काम करती हैं, ये हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है। खाली ध्यान कर रहे हैं, ध्यान कर रहे हैं नहीं, जो चीजें जरूरी हैं, बारीकी वाली चीजें हैं, वो समझनी बहुत जरूरी है। तो ये लेडी है, इसका बेटा बीमार हो जाता है, छोटा बच्चा बीमार हो जाता है और टेस्ट करा के सब कर करा के पता चलता है कि उसे कैंसर है। बहुत साल पहले की बात है और ये उस समय के टॉप कैंसर स्पेशलिस्ट डॉक्टर थे। तो डॉक्टर सब डायग्नोज करने के बाद कहते हैं कि आपके बेटे का ऑपरेशन डॉक्टर मार्क ही कर सकता है, तो इसे जीवन मिल सकता है, अदरवाइज कोई और रास्ता नहीं है। तो इसने पूछा डॉक्टर मार्क कहाँ मिलेंगे, तो बोले वो तो अमीरों का ही ट्रीटमेंट करते हैं, गरीबों का नहीं करते हैं, तो आप तो ये भूल ही जाओ कि आपका बच्चा बचेगा। उसने कहा आप ऐसा कैसे कह सकते हो, बच्चा बचेगा, डॉक्टर मार्क इसका ऑपरेशन करेंगे। तो सब लोग हंसने लग जाते हैं कि ऐसे कैसे होगा, क्योंकि वो तो गरीबों का इलाज ही देखते नहीं, उनके पास टाइम ही नहीं है, वो तो बड़े-बड़े अमीरों का इलाज करते हैं और इतने बिजी हैं, इतना ट्रैवल करते हैं, तो आप इतने छोटे से गांव में रहते हो जहां कन्वेंस जानी भी मुश्किल है, तो कैसे होगा। वो कह रही है ये होगा, ये कुदरत करेगी। तो वो अपने घर चली जाती है और प्रार्थना करती रहती है कि मेरे बच्चे को ठीक करो, मैं नहीं पहुंच सकती डॉक्टर मार्क तक। सोच देखो, हम कहते हैं ना पत्री सर ने हमें मिरेकुलस थिंकिंग दिया है, लेकिन हम क्या उसका इस्तेमाल कर पा रहे हैं? तो इसकी सोच देखो, ये प्रार्थना हर दिन करती है परमात्मा से, जिसको भी मानती है, कि मैं नहीं पहुंच सकती, ये तो तय है कि मैं नहीं पहुंच सकती, ना मैं उसे अपॉइंटमेंट ले सकती हूँ, ना मैं उसे बुला सकती हूँ, पर तुम तो पहुंच सकते हो, तुम तो जानते हो, तुम तो बुला सकते हो, तो तुम मेरे लिए बुलाओ, मुझे तुम पर भरोसा है कि मेरा विश्वास नहीं टूटेगा, मेरा बच्चा ठीक होगा, और जब तुम मेरे साथ हो तो कोई भी चीज मुश्किल नहीं है, सब कुछ हो सकता है। ये हर दिन प्रार्थना करती है। इधर डॉक्टर मार्क को अप-, अ, किस कोई अवार्ड देने के लिए किसी कंट्री में बुलाया जाता है और ये फ्लाइट लेके वहां चले जाते हैं और वहां से एयरपोर्ट से इन्हें तीन चार घंटे आगे ट्रेवल करना है। रास्ते में फ्लाइट खराब हो जाती है, इमरजेंसी लैंडिंग होती है और इन्हें पता चल जाता है कि मैं टाइम से वहां नहीं पहुंचूंगा, अवार्ड मुझे नहीं मिलेगा। तो एयरपोर्ट अथॉरिटी से बात करते हैं तो वो कहते हैं कि आप यहाँ से टैक्सी ले लो और ज्यादा दूर नहीं है, तीन घंटे का सफर है, आप टैक्सी लेके चले जाओ तो आप पहुंच जाओगे। तो ये टैक्सी लेके चले जाते हैं वहां से। ऐसा रास्ते में आंधी तूफान आता है कि ये रास्ता भूल जाते हैं। रास्ता भूलने के बाद भटकते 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 उस गांव में पहुंच जाते हैं और उस लेडी के दरवाजे के बाहर पहुंचते हैं। रात का टाइम है, अंधेरा है, तूफान है, दरवाजा खटकाते हैं और उसे कहते हैं कि क्या मैं आज यहाँ रुक सकता हूँ? अवार्ड तो भूल गए, अब अवार्ड क्या, अब तो जान बचनी चाहिए। तो उन्होंने कहा कि क्या आप मुझे यहाँ आश्रय देंगे? तो उसने कहा ठीक है, कोई बात नहीं, आ जाओ। उसने दरवाजा खोल दिया, खाना वाना दिया, चाय बना के दी और उसने कहा कि देखो मेरी प्रार्थना का टाइम हो गया, मैं प्रार्थना करने चल रही हूँ, आप भी मेरे साथ प्रार्थना करो। तो हंसता है, कह रहा है कौन प्रार्थना, क्या भगवान, कुछ नहीं होता, मैं डॉक्टर हूँ, मैं इन सब चीजों को नहीं मानता हूँ, भगवान भगवान कुछ नहीं होता, हमारे हाथ में है जिंदगी देना और लेना। तो वो कहती कोई बात नहीं, ठीक है, आपने नहीं करनी, मेरा तो टाइम हो गया, मैं प्रार्थना कर रही हूँ। तो ये प्रार्थना करती है और डॉक्टर मार्क इसकी प्रार्थना बैठकर सुनते हैं।
कि मैं नहीं जानती हूँ डॉक्टर मार्क कहाँ है, कैसे पहुंचेंगे, मैं उन तक कैसे पहुंचूँगी, लेकिन तुम जानते हो, तुम कर सकते हो। तो उनके डॉक्टर मार्क प्रार्थना सुन के उनकी आँखों से आँसू बहने लगते हैं। वो सारा घटनाक्रम उनकी आँखों के सामने चलने लगता है कि कैसे मैं निकला, कैसे फ्लाइट इमरजेंसी लैंडिंग हुई, कैसे गाड़ी ली और इसके घर तक पहुँच गया। उस दिन वो कहते हैं, जब इसकी प्रार्थना खत्म होती है तो वो कहते हैं कि सही में तुम्हारा भरोसा पक्का था, भगवान है, आज मैं मान गया, तुमने मुझ नास्तिक को आस्तिक बना दिया। कहाँ है तुम्हारा बेटा, मैं तुम्हारे बेटे का इलाज करूँगा और आज के बाद मैं प्रॉमिस करता हूँ कि मैं गरीबों का फ्री में पहले इलाज करूँगा। तो जिंदगी बदल गई उसकी। और ये कहानी उस पे यूट्यूब पे है। तो अगर हम भरोसा रखते हैं डिवाइन पर, खुद पर, अपनी प्रार्थना पर, अब यहाँ प्रार्थना की जगह आप लगा लो अपने ध्यान पर, अपने गुरु पर, तो क्या नहीं हो सकता। लेकिन उसके लिए गुरु के दिए हुए सिद्धांतों पर चलना पड़ेगा। हम मनमानियाँ नहीं कर सकते अपनी, कि अपनी मनमानियाँ करें। तो इसीलिए हमें प्रार्थना दी गई, नानक नाम चढ़दी कला, तेरे पाने सरबत का भला, कि सबका भला हो। अब आप मन में सोच रहे हो कि उसका बुरा हो जाए, उसका ऐसा हो जाए, उसका वैसा हो जाए, उसको कुछ हो जाए, लेकिन जब आप प्रार्थना करने खड़े हो जाओगे तो आपको ये कहना ही पड़ेगा नानक नाम, उसके बिना प्रार्थना पूरी होगी नहीं अरदास आपकी, आपको वो कहना ही पड़ेगा। एक तरफ तो आप कह रहे हो उसका बुरा हो, और लेकिन दूसरी तरफ क्या कह रहे हो कि सबका भला हो, तो कौन सी बात सुनी जाएगी। तो इसीलिए कहा गया सर्वे भवन्तु सुखिनः, सभी सुखी रहें, सभी स्वस्थ रहें, सभी रोग मुक्त रहें, सभी मंगल में जीवन व्यतीत करें, किसी को भी दुख का भागी ना पड़ना पड़े। और यही एनलाइटनमेंट है। एनलाइटनमेंट कोई ऐसा नहीं है कि हमारे सिर पे बल्ब जल जाएगा, जैसे वो पिक्चर में दिखाया जाता है कि यहाँ पे पेटल्स खुल गए और पूरी गोल्डन लाइट आ गई। वो एनलाइटनमेंट वो पिक्चर की है। असली एनलाइटनमेंट है जब आपकी आत्मा जाग जाती है और अपने अंतर के ज्ञान के अनुसार जीवन जीती है। अगर आप जो कर रहे हो उसमें आपको आनंद नहीं आ रहा है तो आप अपने पर्पस के साथ अलाइंड नहीं हो, कहीं कहीं गड़बड़ हो रही है। और अगर आप अपने पर्पस के साथ अलाइंड नहीं हो तो आपको घुटन होगी, आपकी आत्मा को वो काम करने से खुशी नहीं मिलेगी, आपको लगेगा मैं क्यों कर रही हूँ, मजबूरी में कर रही हूँ, जबरदस्ती कर रही हूँ। तो आप समझ जाओ कि आप अपने पर्पस के साथ अलाइंड नहीं हो। और जब आपको अपना पर्पस पता है और उसके साथ अलाइंड होके काम करते हो, यू आर एनलाइटेंड. और हर एक मोमेंट अपनी लाइफ का एंजॉय करो। ऐसा नहीं है कि कभी तो खुश हो गए, कभी उदास हो गए, कभी नहीं। हर मोमेंट सीखते रहो, एंजॉय करते रहो, ये बहुत जरूरी है। पत्री सर ने एक बार बैठे थे तो बात की कि सब लोग एंजॉयमेंट की, वो एनलाइटनमेंट की बात करते हैं, लेकिन मेरे पास एंजॉयमेंट है।
जिससे एंजॉयमेंट चाहिए वो मेरे पास आ जाओ। वो वो पत्री सर कहते थे कि हमारे लाइफ का पर्पस एनलाइटनमेंट नहीं है, एंजॉयमेंट है। अगर आपको उस काम में मजा आ रहा है, जुनून से काम कर रहे हो, आपको वो काम आनंद दे रहा है, वो आपका एनलाइटनमेंट है। और अगर आप बड़े बड़ी चीजें कर रहे हो और आप अंदर से खुश नहीं हो, तो वो एनलाइटनमेंट नहीं है आपका, सही प्रॉपर एनलाइटनमेंट नहीं है। प्रॉपर एनलाइटन एनलाइटनमेंट है कि आप उस ज्ञान से पल पल आनंद से जी रहे हो, पल पल आनंद से जी रहे हो, आप अपने पर्पस के साथ अलाइंड हो। आज मैं खुश हूँ और मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, मैं बहुत खुश हूँ कि मैं जो मुझे समझ में आया मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो मैं अपने पर्पस के साथ अलाइंड हूँ। लेकिन अगर मेरा अंदर से मन नहीं कर रहा, मैं नीता मैडम का मन रखने के लिए क्लास ले रही हूँ, तो I am not aligned with my purpose. तो जहाँ आपको लग रहा है कि आप अपने पर्पस के साथ अलाइंड नहीं हो, आपको खुशी नहीं मिल रही है, वहाँ से हट जाना ही बेहतर है। आपकी आत्मा नहीं चाहती है कि आप वहाँ पर खड़े होके काम करो, तो वहाँ से हट जाना ही बेहतर है। तो मेरे ख्याल।